नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे यूएई दुबई के बारे में। जी हाँ, दुबई से अगर आप अभी सोच रहे हैं शेंगन वीज़ा लेने की या यूरोप कंट्रियों में जाने की, तो लगभग सत्ताईस अट्ठाईस कंट्री हैं, एक कंट्री और ऐड हो चुका है। अगर आप इन अट्ठाईस कंट्रियों में दुबई यूएई से जाते हैं तो एक अच्छी अपडेट यह है कि तीस जनवरी दो हज़ार तेईस से यूरोपीय संसद ने एक रिपोर्ट जारी की, अपना एक एक तरीके से कानून बता सकते हैं। उन्होंने बोला कि भैया यूएई दुबई से जो लोग शेंगन कंट्री आते हैं उनका वीज़ा पासपोर्ट में स्टाम्प नहीं होगा। जी हाँ, डायरेक्ट एक मोहर लगी और आउट, आप जा सकते हैं शेंगन कंट्री में। सेम ऐसे ही जैसे यूएई ने बताया ना कि भैया यूएई में अभी आप अगर जाते हो वर्क परमिट वीज़ा में तो आपके पासपोर्ट में वीज़ा नहीं लगेगा, वो एक एक मोहर लग जाएगी। ये बात मैंने वीडियो में बताई थी, आप सबको पता ही होगा। तो यही सेम शेंगन कंट्री ने बोला है कि भैया यूएई दुबई से जो लोग आते हैं, क्योंकि इसमें कारण यह है कि शेंगन का जो वीज़ा है ना, इसमें प्रोसेसिंग में टाइम लग जाता है, बहुत माथा पच्ची होती है, काफ़ी सारे डॉक्यूमेंटली प्रोसेस करना पड़ता है। तो इससे बेस्ट है वीज़ा की ज़रूरत नहीं है, वीज़ा अप्रूव हो गया, एम्बेसी ने दे दिया तो सीधा लेके चले जाओ, एयरपोर्ट पे मोहर लग जाएगी और आप आराम से जा सकते हैं। तो ये एक बहुत ही बेस्ट सरकार ने, शेंगन सरकार ने बोला है। अब यही से आप लोग अगर यूरोप देशों में जाते हैं तो आपको ये प्रोसेस से गुजरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दूसरी बड़ी अपडेट भैया, दुबई सरकार ने, यूएई सरकार ने साफ साफ बोला है कि चाहे आप दुबई छोड़ के जा रहे हैं अन्य देशों में या फिर अन्य देश से दुबई में आ रहे हैं, आप लोगों के पास अगर साठ हज़ार दराम से ज़्यादा की नगद करेंसी है, ज़्यादा सामान है, तो उनको डिक्लेरेशन फॉर्म में कंप्लीट करना पड़ेगा। जी हाँ, जिसमें आपका सामान हो सकता है, नकदी कैश हो सकता है, ज्वेलरी हो सकती है, कोई भी सामान साठ हज़ार दराम से ऊपर अगर आपके पास कोई सामान है तो उनके लिए आपको एक डिक्लेरेशन फॉर्म होगा, वो कंप्लीट करके जमा करवाना होगा। अगर आप वो नहीं करवाओगे तो आपको एयरपोर्ट पे रोका जा सकता है। इस फॉर्म की अगर बात करें तो अबसे फॉर्म जो आप सरकार की जो वेबसाइट है उस पर जाके इस फॉर्म को कंप्लीट कर सकते हैं और भर के वहाँ पे इमिग्रेशन द्वारा मांगे जाने पे आप जमा दे सकते हैं। सेम वही प्रोसेस है, ज़्यादा कोई हार्ड नहीं है। जैसे आप इंडिया आते हैं दुबई से तो आपके पास गोल्ड मान लो पचास हज़ार से ऊपर है, करेंसी है, तो उसमें एक ग्रीन डोर एक रेड डोर होता है। रेड डोर का मतलब होता है लिमिट से ज़्यादा सामान आप उधर से निकलोगे तो उनके ऊपर फिर आपको टैक्स दे के बाहर निकल सकते हैं, समझ गए। तो सेम वही है, उसमें डिक्लेरेशन एक फॉर्म भी भरना पड़ता है, भैया मेरे पास इतना गोल्ड है, ये ये आइटम है, इसका ये बिल है, मैं परचेज करके लाया हूँ। तो वो फिर कस्टमर अधिकारी देखते हैं कि यार चलो इस ये निकलने लायक है, तो वो निकाल देते हैं, आपसे टैक्स नहीं लेते। और उनको लगता है नहीं ज़्यादा है, बंदा सिर्फ गया पंद्रह दिन के लिए लेके आया इतना सामान, तो बहुत सारी कंडीशन बेस के ऊपर फिर उनको टैक्स लगा दिया जाता है। और वही चीज़ें आप छुपा के लेने की आने की कोशिश करते हैं तो फिर आए दिन जो अखबारों में होता है और मुकदमे लगते हैं वो आप लोगों के साथ भी हो सकते हैं। तो ये अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। दोनों अपडेट मेरे हिसाब से अच्छी हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।